मसकार दोस्तों यूट्いき चणनल आईसडी एकाटबू में आप लोक का सवाग है अज फिर से हम आप लोक के लिए चले से स ecc हराद को पहुरक हो चुदेंट ही अभी तक payment नहीं मिला तो जिल्लों को payment receive हो चुका है उनमें से बहुत सरे student कुछ दिन से comment कर रहे हैं किसर हम लोग को payment receive हो चुका है अभी नया session का scholarship का form कब open होगा हम लोग अभी कब से renewal करेंगे क्योंकि हम लोग को scholarship मिल चुका है तो renewal कब से सुरू होता कब से starting होता कब तक last date रहता उसके बार में बताये ताकि हम लोग को उसका information रहे उसका date का पता चले और date से पहले हम लोग document भी तयार कर ले तो आज की इस वीडियो में हम आप लोगो national scholarship में कब scholarship open होता कब तक last date रहता सभी कुछ जानकर इस वीडियो में आप लोग comment नहीं मिला उसके भी बारे में कुछ नया अपडेट देने वाला हो तो चलिए इस्टूर्ण वीडियो को सुरू करते हैं वीडियो इंफॉर्मिटिव लगे तो लाइक कीजिएगा तो उस तक साथ ग्रूप में जरूँ सैर कीजिएगा चैनल पनी तो सब्सक्राइब कर ल इस्टेटास इसका दिखा रहा है अप्लेकसन सेंट टू पी एफमस पर पेमेंट और इस स्टूडण को पेमेंट रिसीब भी हो चुका है अब भी नया यहां पर अपडेट आ रहा टॉकेन नंबर जो है यहां पर भी सो हो रहा इसको लोग बील एनसपी में लॉग इन करके अपना स्कॉलरशिब का स्टेटस को चेक कर सकते हैं और एमांट भी अभी सो हो जाएगा अभी बात करता हूँ स्टूडण का नया सेशन का स्कॉलरशिब कब ओपेन होगा और अप लोग को अगर पेमेंट नहीं मिला तो उसका स्कॉलरशिब का स्टेटस को कैसे चेक नस्प का जो application ID है इसको copy कर लेना है देख सकते हैं और वीडियो का description पर आप लोग को यह लिए इस website का direct link दे दिया हूं चेक NSP scholarship status by application number और account number यहां पर click करना है जैसे click करेंगे तो आपके सामने इस तरह के interface open होगा और यहां पर आप लोग चले जाएंगे check status by application number और click here में जैसे click करेंगे तो इस तरह का interface open होगा फिर यहां पर application number फिल करेंगे यह capture code यहां फिल करके search करेंगे जैसे search करेंगे तो वज़से ही आपका data इस परकार found हो जागा जैसे कि देख सकते हैं इस student को payment receive हो चुका है under posting bank for payment दिखा रहा लेकिन payment मिल चुका 9000 रुपया और एक student का status check कर रहा है तो इसका भी 12000 रुपया का scholarship का payment मिल चुका है इस परकार status को आप लोग यहां से check कर सकते हैं payment success दिखा रहा है under posting ministry क्या दिखा रहा है आप लोग comment में जरू बताइएगा अगर आपका payment success दिखा रहा है आपके bank account में नहीं आया तो आप bank में जाका पता करेंगे या फिर आधार sitting bank account पता करेंगे कि आपका कौन सा account में NPCI link ह है मरल हो सकता आपका एक से ज़्यादा account है दो तीन account है किसी एक account में आपका पैसा चल गया इस परकार भी हो रहा है क्योंकि आधार बेस student का payment जा रहा ठीक है अभी बात करता हूं कि नया सेजन का scholarship का form कब open होगा तो देख सकते हैं NSP scholarship portal में अभी एक नया notification चार रहा है चोदो अपरेल से स्टार्ट हो चुका है सिर्फ SC student के लिए ठीक है प्री मेटरीग पोस्ट मेटरीग SC कास्ट की student के लिए ठीक है लेकिन सभी कैटेग्री की student जैसे कि और जितना भी सेंट्रल स्कीम और यूजी सी जैसे ही सानुदेप पीजी इंद्रा गांधी और सक्षम स्कॉलाशिव यह सब जितना भी स्कॉलाशिव है अभी कब नया सेशन का फॉर्म कब ओपन हो गया जैसे अभी अपलाई हम लोग किये हैं 21-22 उसका पेमेंट भी रिसीव हो चुका बहुत को बहुत को नहीं मिला अभी 22-23 का सेशन का फॉर्म कब से ओपन होगा तो आप लोगों को बता दू कि आगस्त में स्कॉलाशिव का फॉर्म ओपन होता है नैशनल स्कॉलाशिव का पिछले साल यान तो आप लोग आगस्त में डॉकॉमेंट को रेडी कर लेंगे जैसे इंकम अगर बनाना इंकम बना लेंगे जाती कास्प जितना भी डॉकॉमेंट उसको बनाना चालू करेंगे कब से आगस्त में क्योंकि आगस्त के बाद से सितंबर अक्टोबर नवेंबर डिसंबर चार म वेट किजिए आगस सित्यमर से आप लोगा फॉर्म एपलाई हो जाएगा फिर मैं आप लोग अपडेट कर दूंगा तो आप लोग वीडियो को देखके अपलाई करने का पॉर्सेस देख लीजिएगा नया के अपडेट आएगा उसको भी देख लीजिएगा यह पर आगस्त से आप लोग ध्यान रखें कि आगस्त आप लोगा फॉर्म स्टार्ट हो जाएगा ठीक है तो जनकर आच लेगे तो लाइक करें कोई अधर क्वेश्चन है तो कमेंट जरू कीजिए चली मिलता अब नेक्स्ट वीडियो में